इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Regestrone 5 मिलीग्राम टैबलेट का उपयोग मासिक धर्म की विभिन्न समस्याओं के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें दर्दनाक, भारी या अनियमित माहवारी, प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम पीएमएस और एंडोमेट्रियोसिस नामक स्थिति शामिल है। यह natural female sex hormone progesterone का एक मानव निर्मित रूप है। Regestrone 5 मिलीग्राम टैबलेट को खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसे हर दिन नियमित रूप से एक ही समय पर लेना बेहतर होगा। डोज और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है, यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों को सुधारने के लिए कितनी आवश्यकता है। टैबलेट को पानी के साथ सबूत निगल लें। जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों तब तक इस दवा को लें। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मिचली आना, पेट दर्द, योनि में दाग, चक्कर आना और स्तन कोमलता शामिल हैं। अगर ये आपको परेशान करते हैं या गंभीर दिखाई देते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं, क्योंकि इनको कम करने या इनकी रोकथाम के तरीके हो सकते हैं। कुछ साइड इफ़ेक्ट का मतलब है कि अगर आपको यह दवा लेने के बाद पीलिया, माइग्रेन या बोलने या सेंस, आंख, सुनना, गंध, स्वाद और छूना में बदलाव जैसी समस्या होती है तो इस दवा को तुरंत रोक देना चाहिए। अगर आप गर्भवती हो जाती हैं या अगर आपका ब्लड प्रेशर बहुत अधिक हो जाता है तो भी आपको इसे लेना बंद कर देना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अगर आप गर्भवती या स्तनपान करा रहे हैं, डायबिटीज हो, माइग्रेन हो या कोई लिवर संबंधी रोग या आपके रक्त संचार में कोई समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। यह दवा कुछ रक्त और मूत्र परीक्षणों के परिणामों को प्रभावित कर सकती है, इसलिए डॉक्टर को बताएं कि आप यह दवा ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।